नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। और आज हम बात करने वाले हैं Powertrac 434 DS plus के बारे में। सैंतीस एच पी का ये ट्रैक्टर है और 35 से 40 एच पी की श्रेणी में इसको लिया जाता है, आंका जाता है। जिस एरिया में मैं रहता हूँ उस एरिया में सबसे ज़्यादा सेलिंग वाला यही ट्रैक्टर है, मतलब सबसे ज़्यादा यही ट्रैक्टर अभी तक इसी ट्रैक्टर की सेल हुई है। काफ़ी डिमांड है और काफ़ी पॉपुलर है ये ट्रैक्टर। आप लोग के एरिया में भी कितना पॉपुलर है ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वहीं अगर मैं इस ट्रैक्टर के बारे में बात करूँ दोस्तों तो आपको वो स्टैंडर्ड ब्लू कलर मिल जाएगा जो कि स्कॉट Powertrac के सभी ट्रैक्टरों में मिलता है। आपको पता है कि स्कॉट में फार्म ट्रैक भी आती है और Powertrac भी, लेकिन दोनों ही मुझे लगता है अलग अलग हैं, क्योंकि हमारे यहाँ तो डीलर दोनों के अलग अलग हैं। सभी जगह मैंने देखा कि दोनों के डीलर अलग अलग हैं। अभी अलग अलग क्यों हैं ये स्कॉट जाने। चलिए इस ट्रैक्टर के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर आपको ब्लू कलर मिल जाएगा, हेडिंग और बैजिंग अच्छे से थोड़ी दे रखी है, <clears throat> सजावट भी ठीक है। तीन मॉडल आते हैं इसमें, लोड मैक्स, एग्री मैक्स और सुपर मैक्स। जो सुपर मैक्स है इसका टॉपेस्ट मॉडल है, एग्री मैक्स लोवेस्ट मॉडल है और जो लोड मैक्स है वो मिडिल टाइप का मॉडल है। तो ये लोड मैक्स है। वहीं दोस्तों अगर हम इस ट्रैक्टर के बारे में बात कर लें तो यहाँ पर आपको जो बैटरी वगैरह केस मिलता है वो बाहर मिलता है। पीछे के टायरों की बात कर लें तो यहाँ पर आपको बारह चार अट्ठाईस और तेरह छः अट्ठाईस का इसमें ऑप्शन है, लेकिन कंपनी मुझे लगता है ज़्यादातर बारह चार अट्ठाईस देती है। और सामने के टायर में सिर्फ एक ही ऑप्शन है छः सोलह का। वहीं दोस्तों अगर हम इसमें बात कर लें तो इसमें पावर स्टीयरिंग नहीं दिया गया है सैंतीस एच पी में। मुझे लगता है पावर स्टीयरिंग देना चाहिए। मैंने यहाँ के डीलर से पूछा था तो उन्होंने कहा कि ऑप्शन आता है पावर स्टीयरिंग का, उसके दस बीस हज़ार ज़्यादा लगते हैं, तो किसान लोग डिमांड करते नहीं हैं, तो पावर स्टीयरिंग इसमें ऑप्शन है। लेकिन मैंने आज तक चार सौ चौंतीस डी एस प्लस को, जो कि इसमें टॉपेस्ट मॉडल है ये अभी चार सौ चौंतीस में, पावर स्टीयरिंग में नहीं देखा है। अगर आप लोगों ने देखा है इसको पावर स्टीयरिंग में तो ज़रूर कमेंट करें। वहीं अगर हम बात कर लें तो सामने इसके जो एक्सल दिया गया है वो यहाँ पर आपको दो टाइप के एक्सल का ऑप्शन मिल जाता है, बैंड भी मिल जाता है और स्ट्रेट एक्सल मतलब सीधा ही मिल जाता है जैसे महिंद्रा में मिलता है। वहीं सामने अगर बात करें बम्पर की तो काफ़ी वेल डिजाइन बम्पर इसमें दिया गया है दोस्तों। वहीं लाइटिंग जो दी गई है वो साइड शिफ्टिंग लाइटिंग दी गई है। डी एस प्लस का काफ़ी अच्छा लोगो दिया गया है, स्कॉट का भी काफ़ी बढ़िया स्टील का लोगो दिया गया है यहाँ पर, और सामने Powertrac की बैजिंग दी गई है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इसके वेट और डायमेंशन के बारे में तो जो इसका वजन है दोस्तों वो है 1850 केजी और जो इसकी लंबाई है वो 3225 एम एम की है। और अगर हम बात करें चौड़ाई की तो 1750 जो कि कॉमन होती है, और ग्राउंड क्लियरेंस इसका 375 एम एम, मेरे हिसाब से ग्राउंड क्लियरेंस इसका ठीक ठाक है। वहीं दोस्तों अगर हम बात कर लें इसके व्हील बेस की तो यहाँ पर दो टाइप के इसमें ऑप्शन आते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया फ्रंट एक्सल के हिसाब से है तो व्हील बेस आपको 2010 एम एम का मिलेगा स्ट्रेट एक्सल में और 1810 एम एम का मिलेगा यहाँ पर बैंड एक्सल में। वहीं यहाँ पर इसमें यहाँ पर आपको सैंतीस एच का लोगो दिया गया है, एक वाटर सेपरेटर दिया गया है और दो डीजल फ़िल्टर दिए गए हैं जो कि एक कॉमन है, सभी ट्रैक्टरों में आपको देखने को मिलते हैं। वहीं शो की बात करूँ तो यहाँ पर जो आपको बोनट मिलता है वो कोई एरोडायनामिक नहीं मिलता, क्लासिक टाइप का बोनट मिलता है जो एक तरफ़ से दोनों बटन दबाने पे खुलेगा, बटन को ऊपर प्रेस करोगे तो पीछे भी आपको क्लासिक टाइप की इंडिकेशंस वगैरह दिए गए हैं दोस्तों इसमें, जो कि पावर ट्रैक के सभी ट्रैक्टरों में देखने को मिलते हैं। मडगार्ड से टायरों के बीच का गैप काफ़ी बढ़िया है, मिट्टी वगैरह निकालने में, कीचड़ में जब आप मचाएँगे, कीचड़ करेंगे, पडलिंग करेंगे तो आराम से मिट्टी निकाल सकते हैं। सामने दो टाइप के बोनट दिए गए हैं, एयर फिल्टर के लिए आपको अलग से बोनट खोलना पड़ेगा और इंजन के लिए अलग से बोनट खोलना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इसके इंजन के बारे में बात की जाए तो जो कि सबसे मेन चीज़ होती है, कोई भी कस्टमर किसान भाई सबसे पहले इंजन देख के लेगा तो आपको सबसे पहले इसका बोनट खोलना पड़ेगा, जो कि दो तरह से खुलता है और सिंगल पीस बोनट नहीं है इसमें, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो यहाँ पर अगर हम इंजन की बात कर लें तो जैसे कि मैंने पहले वीडियो में बताया, सैंतीस एच का आपको इसमें इंजन देखने को मिल जाएगा, तीन सिलेंडर दिए गए हैं और यहाँ पर जो इसकी क्यूबिक कैपेसिटी सीसी है वो आपको इकतीस सौ चालीस सॉरी इक्कीस सौ चालीस सीसी की क्यूबिक कैपेसिटी मिल जाएगी। वहीं यहाँ पर आपको फ्यूज़ बॉक्स भी दिया गया है, तो इसका जो फ्यूज़ बॉक्स है मुझे काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि मेरे पास पावर ट्रैक ही है और यहाँ पर फ्यूज़ बॉक्स दिया है तो काफ़ी बढ़िया तरीके से इसका फ्यूज़ वगैरह कुछ अगर उड़ जाते हैं या फ्यूज़ अगर डैमेज हो जाते हैं तो हम चेंज कर सकते हैं, तो काफ़ी बढ़िया जगह इसका फ्यूज़ बॉक्स दिया गया है। तो एक यहाँ पर कूलेंट मिल जाएगा, यहाँ पर जो इंजन है वो वाटर कूल्ड है तो कूलेंट के लिए यहाँ स्पेस टैंक मिल जाता है, रेडिएटर मिलता है ओवरफ्लो रिजर्वायर के साथ। और वहीं दोस्तों अगर इसके इंजन की रेटेड आरपीएम के बारे में बात कर ली जाए तो 2200 की जो रेटेड आरपीएम है उस पर ये पूरे सैंतीस एचपी जनरेट करता है अपने। वहीं अगर हम बात कर लें तो यहाँ वाटर सेपरेटर जैसे कि मैंने बताया आपको तीन सिलेंडर दिए गए हैं और माइको बॉश कंपनी का यहाँ पर इनलाइन पंप दिया गया है। और इंजन की बनावट ठीक है, प्लास्टिक का फ़ैन दिया गया है और पूरा जो इंजन का सेगमेंट है वो ब्लैक कलर में आपको देखने को मिल जाता है। ऑयल के लिए भी फ़िल्टर दे रखे हैं यहाँ पर। अगर पावर स्टीयरिंग होगा तो उसके लिए अलग से पंप मिलेगा, तो हाइड्रोलिक पंप तो इसमें दे ही रखा है पहले से। तो वहीं दोस्तों अगर इसके इंजन ऑयल की बात करें तो लगभग साढ़े छः या साढ़े सात लीटर, मुझे कंफर्म नहीं पता, लेकिन इस दोनों डायमेंशन के बीच, इस दोनों लीटर के बीच इसमें इंजन ऑयल आता है, मतलब साढ़े छः से साढ़े सात लीटर के लगभग इसमें इंजन ऑयल आपको देखने को मिलेगा। तो ठीक ठाक है मेरे हिसाब से इसका इंजन, क्योंकि सैंतीस एच पी का है तो काफ़ी बढ़िया क्यूबिक कैपेसिटी भी दे रखी है, लेकिन अगर कंपेयर किया जाए अदर कंपनी से तो उनमें ज़्यादा अच्छे ऑप्शन आते हैं, ऐसा मुझे लगता है। लेकिन पावर ट्रैक का जो प्राइस है उस हिसाब से ये ठीक ठाक ऑप्शन है इंजन में। वहीं दोस्तों अगर इस ट्रैक्टर के पीछे साइड में अगर हम आ जाते हैं तो सबसे पहले लिफ्टों की कैपेसिटी की बात करें तो जो इसमें चार सौ नॉर्मल है, उसमें तेरह सौ के जी की है और ये डी एस प्लस जो इनमें वेरिएंट नया लेके आया इसमें पंद्रह सौ के जी की लिफ्ट की कैपेसिटी मिल जाती है आपको automatic depth and draft control के साथ। तो ठीक है ए डी डी सी तो सभी दे ही रहे हैं आजकल। थ्री पॉइंट लिंकेज मिल जाती है। लिफ्टों की बनावट काफ़ी बढ़िया है मेरे हिसाब से, मुझे अच्छी लगती है पावर ट्रैक की लिफ्टों की बनावट, मजबूत क्वालिटी यहाँ पर पावर ट्रैक आपको देता है। वहीं हिच के पॉइंट भी काफ़ी बढ़िया दे रखे हैं आपको ट्रॉली सेटअप करने के लिए, लेकिन कभी कभार क्या है पीटीओ की शाफ्ट लगाने के बाद हिच को काफ़ी ऊपर उठाना पड़ता है या फिर हिच को पूरा निकालना ही पड़ता है, तो ये थोड़ी सी समस्या इसमें आ जाती है। सिंगल ऑक्सिलरी वॉल दे रखी है, पीछे रेडियम रिफ्लेक्टर दे रखा है। जो पीछे का एक्सल है वो स्ट्रेट है, जो सभी ट्रैक्टरों में आपको पता है मिलता है। वहीं अगर पीछे के एक्सल में स्पेशलिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको एच आर रिडक्शन के साथ मतलब हब रिडक्शन मिल जाता है, जो कि पावर ट्रैक अपने ए एल टी ट्रैक्टरों में देता है। अब लेकिन मुझे ये समझ नहीं आता कि अगर इसमें भी एच आर दे रखा है आपने, उसमें भी एच आर रिडक्शन दे रखा है, तो ए एल टी बनाया ही क्यों? क्या सिर्फ एक पीले कलर के लिए आपने ए एल टी बनाया, जो कि किसान भाई नापसंद करते हैं मेरे हिसाब से, वो कलर उनको इतना पसंद नहीं आया। उसके ए एल टी का मैंने अब तक कोई वीडियो नहीं बनाया, लेकिन मैं ए एल टी का भी एक नया जल्द वीडियो बनाने वाला हूं आप लोगों के लिए। तो पी टी ओ की बात करें तो यहाँ पर आपको 540 पी टी ओ मिल जाता है, इसमें कोई डुअल पी टी ओ का ऑप्शन नहीं आता। पी टी ओ के आर पी एम की बात की जाए तो यहाँ पर 1800 आर पी एम मिल जाती है, इकतीस एच पी का इसका पी टी ओ मिलता है, 31 एच पी का इसका पी टी ओ आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों इसमें, और 1800 आर पी एम में ये पूरे अपने 540 चक्कर ले लेगा। वहीं पीछे वाटर बोतल होल्डर दे रखा है, लाइटिंग के पॉइंट दे रखे हैं, रेडियम रिफ्लेक्टर, टूल बॉक्स मुझे पावर ट्रैक का काफ़ी अच्छा लगता है, जो कि यहाँ पर आपको मेटल का मिल जाएगा। एडजस्टेबल सीट मिल जाती है, तो रेडियम रिफ्लेक्टर भी काफ़ी बढ़िया दे रखा है, जो कि सभी ट्रैक्टर में आपको देखने को मिलता है। वहीं दोस्तों अगर लुक के बारे में बात की जाए हैंडल की, तो हैंडल यहाँ पर आपको काफ़ी बड़े साइज़ का हैंडल देखने को मिल जाता है, लेकिन कंफर्टेबल है मेरे हिसाब से। स्कॉट का लोगो दिया गया है, ठीक ठाक है, मतलब उतना स्मूथ भी नहीं क्योंकि मैकेनिकल स्टीयरिंग है। आपको यहाँ पर हॉर्न वगैरह मिल देखने को मिल जाता है। यहाँ पर अगर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको क्लासिक टाइप का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसमें देखने को मिलता है। डिजिटल टाइप का तो आपको आवर मीटर मिल जाता है। डैशबोर्ड जो है हल्का सा ब्लैक कलर का है, बाकी पूरा ब्लू कलर है। इंडिकेशन पॉइंट्स हैं यहाँ पर, फोर प्ले पॉइंट्स हैं यहाँ पर पूरे आपके जलाने के लिए। वहीं दोस्तों अगर हम बात कर लें यहाँ पर इसके डैशबोर्ड के बारे में, तो यहाँ पर आपको एक हैंड एक्सीलेटर दे रखा है। इसमें मोबाइल चार्जिंग नहीं दी गई है। अगर जॉन डियर के हम कंपेयर करें और महिंद्रा यूवो के बारे में कंपेयर करें तो वहाँ पर पैंतीस एच पी में भी आपको, छत्तीस एच पी में भी आपको मोबाइल चार्जिंग देखने को मिल जाती है। सेंटर शिफ्ट इसमें गियर दे रखे हैं, साइड शिफ्टिंग का इसमें ऑप्शन ही नहीं है कंपनी के द्वारा, ऐसा मैंने डीलर से पूछा था। वहीं ब्रेक्स की बात करें तो यहाँ पर आपको सूखी और गीली दोनों ब्रेक्स, मतलब ऑयल इमर्स भी मिल जाएगी और ड्राई टाइप की भी ब्रेक्स मिल जाएंगी। जो क्लच है यहाँ पर दोस्तों वो आपको सिंगल टाइप की मिलती है। लिफ्टों के लीवर भी काफ़ी बढ़िया ठीक ठाक है।
आप ऑपरेट कर सकते हैं, लेकिन उतने कंफर्टेबल मुझे इसके लिफ्टों के लीवर लगे नहीं। लेकिन सैंतीस एच की श्रेणी में जो पावर ट्रैक जिस प्राइस पे दे रहा है तो वो काफ़ी ठीक ठाक है। वहीं इसमें आपको डिफरेंशियल लॉक नहीं दिया गया है, मेरे हिसाब से इसमें डिफरेंशियल लॉक देना चाहिए। वैसे मैंने पूछा था तो उन्होंने यही बताया था कि डिफरेंशियल लॉक का भी इसमें ऑप्शन आता है, तो काफ़ी सारे ऑप्शन कंपनी देती है, लेकिन वो लेने पड़ेंगे अलग से प्राइस पे करके। तो अगर वहीं अगर दोस्तों हम बात कर लें इसके गियरों की, तो यहाँ पर आपको जो गियर मिलते हैं वो आठ प्लस दो का है, मतलब नॉर्मल ट्रांसमिशन मिलता है। कांस्टेंट मैश गियर बॉक्स आपको इसमें देखने को मिल जाता है। स्लाइडिंग मैश नहीं है, कांस्टेंट मैश दिया गया है। स्लाइडिंग मैश का भी इसमें ऑप्शन है, लेकिन कांस्टेंट मैश जो है उसका अपग्रेड वर्जन है, तो बढ़िया कांस्टेंट मैश ही कहलाता है स्लाइडिंग मैश से। तो यहाँ पर जो इसकी मैक्सिमम स्पीड है जो अपडेट की गई है वो 36 किलोमीटर प्रति आवर की, जो कि काफ़ी अच्छी है। तेरह छः के टायरों में आपको देखने को मिल जाएगी। प्लेटफॉर्म की बात करूँ तो ठीक ठाक प्लेटफॉर्म का साइज है, छः फीट का बंदा भी आराम से इसको चला लेगा, ऑपरेट कर लेगा और काफ़ी बढ़िया भी लगता है इस पावर ट्रैक अगर चार सौ चौंतीस में आप ऊपर बैठते हैं तो काफ़ी कंफर्टेबल फील होता है, सीट भी काफ़ी कंफर्टेबल है। तो ओवरऑल दोस्तों हमने कुछ टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के बारे में बात की चार सौ चौंतीस डी एस प्लस के बारे में, जो कि पावर ट्रैक कंपनी का है, सॉरी स्कॉट कंपनी का है, पावर ट्रैक के अंडर में आता है। तो अगर दोस्तों हम ओवरऑल ट्रैक्टर के बारे में बात करें तो ठीक ठाक ट्रैक्टर लगा मुझे, काफ़ी अच्छा है। और इसके प्राइस के बारे में बात करूं, जो कि मैंने काफ़ी जिक्र छेड़ा है इसका, तो पाँच लाख पच्चीस या तीस हज़ार से इसका प्राइस स्टार्ट हो जाता है, पाँच लाख साठ से सत्तर हज़ार तक इसका प्राइस जाता है दोस्तों, अगर आप मेन डीलर से लेंगे। अगर आप बीच में किसी भी कमीशन एजेंट से लेंगे तो आपको वो पाँच पचासी या पाँच नब्बे का देगा, लेकिन अगर आप मेन डीलर से लेते हैं तो पाँच पच्चीस से इसका प्राइस स्टार्ट हो जाता है। वहीं वारंटी की बात करें तो दो हज़ार घंटे या दो साल की, जो कि नॉर्मल वारंटी आपको सभी में देखने को मिलती है। सेंसी की इसमें लिफ्ट दी गई है, यहाँ पर सामने रोबोस्ट टाइप का फ्रंट एक्सल दिया गया है, एच आर रिडक्शन आपको देखने को मिल जाता है इसमें। ट्रैक्टर का जो लुक है वो काफ़ी अच्छा है इस श्रेणी में। अगर दूसरे ट्रैक्टरों से कंपेयर किया जाए, इसका वीडियो अगर आप कमेंट करके बताइए तो मैं ज़रूर बनाऊँगा। तो मुझे थोड़ी कमी लगी, लेकिन प्राइस के हिसाब से काफ़ी बढ़िया चीज़ दे रही कंपनी। प्राइस कुछ और भी कम हो सकता था, लेकिन ठीक ठाक प्राइस है इसका। वहीं अगर हम बात कर लें दोस्तों तो ये ट्रैक्टर आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए आपके ऊपर डिपेंड करता है। और पावर ट्रैक मेरे हिसाब से काफ़ी अभी फेमस हो रहा है। आपके क्षेत्र में कितना फेमस है आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो पसंद आया तो दोस्तों लाइक कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। और अगर आपको वीडियो ना पसंद आए तो आप डिसलाइक कीजिए, लेकिन कुछ ना कुछ ज़रूर कीजिए। Thank you so much.